तो यार ऑल में कोई दे रहा था गाली यार, कह रहा था पोचिंकी में, और उसने अपना नाम बताया था ब्लैक साइको। मैंने कहा कोई बात नहीं, हम तो पोचिंकी आए ही हैं और इसको देख भी लेंगे। तो यहाँ से मुझे साउंड आता है, पहले तो मुझे पता नहीं था ये कौन सा बंदा है। मैं थोड़ा सा पीछे हटता हूँ, राइट में जाता हूँ, यहाँ मुझे एम फोर मिल जाती है और यहाँ से अब निकालने वाला हूँ मैं एक काचा बादाम जिसको पूरा पका के इसके ऊपर फेंकने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मुझे यहाँ एक कटी पतंग दिखती है, लेकिन वो पतंग भी चली जाती है। खैर ये बंदा निपट चुका था जो था ब्लैक साइको। अब इससे जाकर ऊपर चढ़ के बतिया करेंगे थोड़ा सा। तो पहले तो मेरा यही मूड था कि यार इससे जाके बतिया करें, लेकिन यार गाली देगा तो कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैंने इसको निपटा दिया यहाँ पे। अब यार देखो यार वीडियो के एंड में मैं तुम लोग को एक ऐसी चीज़ दिखाने वाला हूँ जो तुम सब के साथ हुई है और तुम रोए भी होगे उस चीज़ से। तो देखना एंड में कि क्या चीज़ है वो। तो यहाँ से गन रिलोड करता हूँ, अब चलता हूँ सीधे एंड में। तो जैसा कि तुम लोग देख रहे हो कि यहाँ पे बैठे हुए हैं गंगू और ये आए थे हमें रिकॉल करने, लेकिन तभी यहाँ पे पूरी एक स्क्वाड आ जाती है। अब गंगू को हमें बचाना भी था और इसकी हेल्थ तो तुम लोग देख ही रहे हो। अब यार ये बचेगा कैसे, ये देखने वाली बात है। तो तुम लोग कमेंट करके पहले से ही बता सकते हो कि ये बच जाएगा या फिर नहीं। और बाकी आगे तो मैं तुम लोग को एक चीज़ दिखाने वाला हूँ जिसमें तुम लोग हंसोगे भी और, और अगर तुम्हारे साथ बीता है तो रोओगे भी। तो ये तो फिलहाल यहाँ से चढ़ता है और ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है। इसने सोचा था एकदम बूम बम कर दूंगा, फुल पेलम पाली के मूड में था ये बंदा, लेकिन यार ये यहाँ से नहीं चढ़ता और नीचे गिर जाता है। अब यहाँ पे ये टीपीपी लेके खड़ा हो जाता है। अब यार वो थे चार बंदे, वो यार इसको घेर के पेल सकते थे, तो ये बंदा भाई पीछे को भागने लगता है। अब यार, अब यार मैंने तो आंखें बंद कर ली थी, मैं समझ गया था ये निपटने वाला, बट यार ये निपटता नहीं। लेकिन अब कुछ ऐसा होने वाला है जिसको देख के तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। डिलीवरी बॉय की एंट्री होती।
अरे बेचारा मार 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 मार।
अब तुम लोग सच सच बताना नीचे कमेंट करके कि क्या तुम भी डिलीवरी बॉय से कभी मार खाए हो और ऐसी सिचुएशन में खाए हो कि नहीं, ये बताना। बस मार तो खाए ही होगे, लेकिन ऐसी सिचुएशन में बताना नीचे कमेंट करके।